नमस्ते, मैं Neetu Sikarwar आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel पर। सो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं सर्दी का मौसम है। सर्दी के मौसम में मूली, गाजर ये तो बहुत सारी आती ही हैं। तो चलिए इन मौसम में अगर मूली या गाजर का अचार हो जाए तो वाह क्या चीज़ है। तो आइए मैं आपको मूली, गाजर, मिर्ची और अदरक लहसुन से एक मिक्स में आपको अचार बनाना सिखाती हूँ। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे इस वीडियो का सभी आनंद ले सके। और अगर जब कभी हम सब्जी नहीं बना पाते हैं तो पूड़ी, पराठे, कुछ भी या यहाँ तक कि रोटी भी अचार के साथ बहुत ही लाजवाब लगती हैं। तो आइए मेरे साथ, मैं आपको अचार बनाना सिखाती हूँ।
ये तो मैं यहाँ पे आपको अचार बनाना सिखाती हूँ। मैंने दो गाजर और एक मूली, कुछ दस बारह कल हरी मिर्ची ले ली है और थोड़ा सा अदरक का एक इंच टुकड़ा ले लिया है और कुछ दस से बारह कली लहसुन की ले ली है। मैं यहाँ पे मिक्स बना रही हूँ, आप अपनी अकॉर्डिंग बना सकते हैं, गाजर मूली का भी बना सकते हैं। तो इस प्रकार से पीसेस बनाते हैं। बहुत काफ़ी लोग बनाते हैं, लेकिन कोई धूप में सुखाता है, कोई उबालता है, तो ये झंझट बहुत ही मुझे बोरियल लगता है। तो चलिए मैं झटपट से आपको बनाना सिखाती हूँ मूली, गाजर और मिर्ची का मतलब पचमेल अचार। तो मैं यहाँ पर झटपट से इन्हें काट लेती हूँ और मिर्ची को भी मैं इस प्रकार पीसेस में काट लेती हूँ, क्योंकि मिर्ची मेरी थोड़ी तीखी है। अगर आपकी मिर्ची तीखी नहीं है तो आप सादा भी ले सकते हैं। तो इस प्रकार से मैं सारे बीज बीज को उठा के और इस प्रकार से पीसेस में काट के मिर्ची को ले लेती हूँ। तो इस प्रकार से मैं सारी मिर्ची को, और मैंने यहाँ पे इस अचार को एक दाल और सब्जी के साथ मैंने सर्व किया है। आप या पराठे के साथ या पूली पूड़ियों के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे जो मैंने मसाले लिए हैं साबुत, उनको थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूँ, भून लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने जीरा, मेथी, अजवाइन, सौंफ को लिया है। तो इसमें यहाँ मैं तवे पे हल्का सा इन्हें रोस्ट कर लेती हूँ, भून लेती हूँ मतलब। तो इस प्रकार से ये मेरा भून के तैयार हो चुका है मसाला। तो इस प्रकार से मैं सारे मसालों को भून लेती हूँ और एक प्लेट में निकाल लेती हूँ, जिससे ये कुछ देर के लिए ठंडा हो जाए। उसके बाद हम इसे हल्का दरदरा और पीस लेंगे। तो इस प्रकार से मैंने, और जो मेरी पास पीली सरसों है तो उसे भी मैं यहाँ पर हल्का सा भून लेती हूँ, इसे थोड़ा सा गर्म कर लेती हूँ। इसे क्या है कि ये जल्दी पिस भी जाएगी और इससे खटियाई और अचार में बहुत ही परफेक्ट स्वाद आता है। सरसों से ये मेरा जो मसाला है पिस के तैयार हो चुका है। ठंडा होने के बाद ये मेरे पास पहले से पिसा रखा हुआ था तो मैं उसे ही यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस प्रकार से इसमें थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी मिर्ची मैं यहाँ पे और मैं ऐड कर लेती हूँ और थोड़ा सा स्वाद अनुसार मैं नमक डाल लेती हूँ। वैसे तो मेरे मसाले में पहले से मिला हुआ है, लेकिन थोड़ा कम है तो मैं और यहाँ पे मिक्स कर लेती हूँ। तो इस प्रकार से मैं सारे मसालों को मिक्स करने के बाद यहाँ पे गैस ऑन करती हूँ और कढ़ाई रख लेती हूँ। कढ़ाई में ऑयल डाल लेती हूँ। मैं यहाँ पे सरसों का ऑयल ऑयल ले रही हूँ, तेल ले रही हूँ मतलब। तो मेरा तेल है जो गर्म हो चुका है, वहाँ पे मैंने दस बारह कली जो लहसुन की ली थी और गर्म होने के बाद मैं यहाँ पे इसे लहसुन को डाल लेती हूँ। गैस यहाँ पे मैं बंद कर देती हूँ क्योंकि हमें तलना नहीं है, सिर्फ इसे गर्म करना है। तो इस प्रकार से मैंने अदरक, लहसुन और मिर्ची को पहले डाला है, फिर मैं मूली डाल रही हूँ और गाजर को भी इसी में डाल के करीब दो से तीन मिनट के लिए मैं यहाँ पे इन्हें उलट पलट लेती हूँ। और इन्हें हम, मुझे यहाँ पे वो क्या है, इनको फ्राई नहीं करना है, हल्का सा इन्हें इनका कच्चापन निकल जाए बस इतना ही करना है। थोड़ी सी हींग चुटकी भर मैं यहाँ पे डाल दी है और सारे मसाले डाल दिए मैंने यहाँ पे। डालने के बाद मैं यहाँ पे इसे वो एक डिब्बे में भर लेती हूँ। मैंने यहाँ पे तला नहीं है इनको, लेकिन हाँ गरम ज़रूर किया है। हल्का सा गर्म होने के बाद मैं डिब्बे में भर लेती हूँ और ये अचार चौबीस घंटे में परफेक्ट बन के तैयार हो जाता है। तो इसे आप पराठे या फिर पूड़ी या रोटियों के साथ मैंने यहाँ पे मैंने यहाँ पे दाल और रोटी के साथ सर्व किया है।